Hey guys, welcome back to my channel. आज जो रेसिपी है वो बहुत ही जल्दी बनने वाली है। ब्रेड और ऑमलेट तो आपने हमेशा खाए होंगे, लेकिन मैं ब्रेड और एग से ही एक बहुत नई रेसिपी बता रही हूँ जो बहुत जल्दी बनने वाली है और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैं चार ब्रेड स्लाइस ले रही हूँ। ये होममेड ब्रेड है, आप इसकी रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। मैं इसके छोटे छोटे पीसों में कट कर रही हूँ। पहले मैं दो ब्रेड को एक साथ कट कर रही हूँ और फिर आ, दो ब्रेड को एक साथ करूँगी। तो यहाँ पे मैं छोटे छोटे पीसों में कट कर ले रही हूँ ब्रेड को और एक मिक्सिंग बाउल में मैं इसको डाल दूँगी। वैसे ही मैं दो बचे हुए ब्रेड को भी कट कर लूँगी और उसको भी मिक्सिंग बाउल में डाल लूँगी। अब मैं यहाँ दूसरे बाउल में तीन अंडे ले रही हूँ। तीन या चार ले सकते हैं, लेकिन तीन सफिशिएंट है। मैं इसको क्रैक करके एक बाउल में डालूँगी। नमक, गोल मिर्च, लाल मिर्च और थोड़ी सी दूध डाल रही हूँ और फिर से इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छी तरह मिक्स हो गई है। अब जो मैंने ब्रेड कट करके रखे थे उसमें एग मिक्सचर को डालूँगी और बहुत अच्छी तरह मिक्स भी कर लूँगी। तो उससे क्या ब्रेड जो है ना वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा उसमें एग मिक्सचर डालने के बाद। इनकेस अगर लगता है कि थोड़ा सूखा सूखा है तो आप एक अंडा या थोड़ा मिल्क डाल सकते हैं, बट चार ब्रेड के साथ तीन अंडे और दो तीन चम्मच मिल्क सफिशिएंट होता है। अब मैं पहले से यहाँ पे एक पैन को गर्म करके रखी थी और अब उसमें मैं बटर डाल रही हूँ। फ्रेंड, मैं यहाँ आयरन का ही पैन यूज़ कर रही हूँ और उसमें जो ब्रेड और अंडे का जो मिक्सचर था वो उसमें डालूँगी। बहुत लिक्विडी डो नहीं रखेंगे तो, और उसको एक पैन केक का शेप दे देंगे। ये एक तरफ से कुक हो गया है अंडा और ब्रेड है तो दो मिनट में बहुत जल्दी से कुक हो जाएगा। फिर मैं वैसे ही दूसरी तरफ भी पका लूँगी पलट कर। बस दो मिनट सफिशिएंट है। अब मैं यहाँ पर पिज़्ज़ा सॉस ले रही हूँ। इनकेस अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप टोमेटो सॉस भी डाल सकते हैं, पर यहाँ पर मैं पिज़्ज़ा सॉस ही लगा रही हूँ। अच्छी तरह स्प्रेड कर लेंगे। और फिर यहाँ पे मैं मोज़रेला चीज़ ले रही हूँ। बहुत अच्छी तरह जैसे पिज़्ज़ा में रहता है ना वैसे ही इस पे के ऊपर अपने हिसाब से डाल लेंगे और कवर करके लो फ्लेम पर ही कुक कर लेंगे जब तक कि चीज़ जो है वो मेल्ट ना हो जाए। ये देखिए काफ़ी अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो मैं निकाल के दिखा रही हूँ। अब मैं इसको कट कर लूँगी ट्रायंगुलर शेप में।
पिज़्ज़ा कटर से ही मैं कट कर रही हूँ, जिससे वो बराबर भागों में डिवाइड हो जाए। और ये काफ़ी चीज़ी है और काफ़ी टेस्टी भी है। और बच्चे को तो पसंद आएँगे ही, साथ में बड़े को भी बहुत पसंद आने वाला है। और ये बहुत ही जल्दी बनने वाली है। होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो फ्रेंड, ये है ना ब्रेड और अंडे का एक ट्विस्ट रेसिपी। आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और ये बहुत ही जल्दी बनने वाली है और कभी भी आप बना सकते हैं जब भी आपको भूख लगे। होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। Thanks for watching.